नमस्कार दोस्तों, आज का ये जो अपडेट है STAFF NURSE की पोस्ट के लिए यहाँ पे रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी लोग को यहाँ पे मालूम है, यूपी NHM STAFF NURSE का एग्जाम आगे यहाँ पे होने वाला है और MP NHM staff nurse का एग्जाम भी आगे यहाँ पे होने वाला है। तो जो क्वेश्चंस आज मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूँगा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाले हैं, इनके आने की उम्मीद यहाँ पे रहेगी। तो बिल्कुल यहाँ पर समय व्यर्थ नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ जाते हैं अपने पहले सवाल की ओर। तो दोस्तों देखिए, पहला सवाल जो आप सभी लोगों से हमें पूछा जा रहा है, secondary attack rate of chicken pox is. तो दोस्तों देखिए, आपको यहाँ पे बताना है सेकेंडरी अटैक रेट जो यहाँ पे होता है चिकन पॉक्स के लिए। और दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे रहेगा, नब्बे यहाँ पे रहता है, नाइन्टी यहाँ पे देखिए ये रेट यहाँ पे रहता है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है पूछा जा रहा है शिंगल्स is caused by. तो दोस्तों देखिए, आपको यहाँ पे वायरस का नाम बताना है। और दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे रहने वाला है, जोस्टर वायरस की वजह से देखिए यहाँ पे कॉज होता है। और ऑप्शन नंबर बी सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न पूछा जा रहा है Koplik's spots are seen in. तो दोस्तों देखिए, आपको यहाँ पे पीरियड के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है, कब ये देखने को मिलते हैं। और दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आएगा, प्रोड्रोमल जो पीरियड यहाँ पे रहता है इसमें ये कॉल्पिक स्पॉट यहाँ पे देखा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है पूछा जा रहा है most common cause of death due to measles is. तो दोस्तों देखिए, बताना है मोस्ट यहाँ पे देखिए जो कॉमन यहाँ पे कॉज है जो डेथ यहाँ पे रहती है मीजल्स की वजह से। दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे रहेगा, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। और राइट ऑप्शन देखिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे रहेगा, इसको आप लोग यहाँ पे याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है जो पूछा जा रहा है recommended vaccination strategy for rubella is to vaccinate first and foremost. तो दोस्तों देखिए, आपको बताना है वैक्सीनेशन जो स्ट्रेटजी है रुबेला के लिए, कब ये देखिए वैक्सीन जो है यहाँ पे पहला यहाँ पे दिया जाता है। और दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे रहेगा, जो वुमेन 15 से 49 ईयर्स की एज में है उनको देखिए ये रिकमेंड यहाँ पे किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है पूछा जा रहा है treatment of choice for diphtheria is. तो दोस्तों देखिए, आपको ट्रीटमेंट बताना है डिप्थीरिया का, चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं। और दोस्तों देखिए, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे रहेगा, एरिथ्रोमाइसिन यहाँ पे देखिए इसका ट्रीटमेंट है। ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर।
दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है most serious complication of measles is. तो दोस्तों देखिए आपको हमें बताना है जो सीरियस कॉम्प्लिकेशन पाया जाता है मीजल्स में। और दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आएगा मेनिंजो एंसेफेलाइटिस, और ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प यहाँ पर रहने वाला है। इस टर्म को आप लोग यहाँ पे याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, आप सभी लोगों से हमें पूछा रहा है most common complication of mumps in children is. तो दोस्तों देखिए बता रहा है मोस्ट जो यहाँ पे कॉमन कॉम्प्लिकेशन रहता है मम्स का और चिल्ड्रन में ये पाया जाता है। और दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे रहेगा असेप्टिक मेनिंजाइटिस जो है इसका यहाँ पे राइट ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है, इसको भी आप लोग यहाँ पे याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला सवाल है, पूछा जा रहा है incubation period of mumps is. तो दोस्तों देखिए आपको यहाँ पे बताना है इंक्यूबेशन पीरियड यहाँ पे कितना रहता है मम्स के लिए, और चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं seven days, ten days, fourteen days और एटीन डेज। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे रहेगा, एटीन डेज यहाँ पे रहता है इंक्यूबेशन पीरियड मम्स का, और ये आप लोग यहाँ पे याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। और अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है which type of sample can be use to isolate polio virus earliest. तो दोस्तों देखिए शुरू में ही पोलियो वायरस को अलग करने के लिए इन चारों में से देखिए कौन सा सैंपल यहाँ पे इस्तेमाल यहाँ पे किया जा सकता है। और दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आएगा स्टूल, और ऑप्शन नंबर ए जो है सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है incubation period of typhoid is. तो दोस्तों देखिए आपको यहाँ पे बताना है इंक्यूबेशन पीरियड यहाँ पे टाइफॉइड के फीवर के लिए कितना यहाँ पे रहता है। चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं, ten to fourteen days, three to five days, twenty one to twenty five days, less than three days. तो दोस्तों देखिए आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आएगा दस से चौदह दिन, और सही जो विकल्प है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आएगा। और इंक्यूबेशन जो पीरियड रहता है टाइफॉइड के फीवर के लिए दस से चौदह दिन यहाँ पे रहता है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला सवाल है, पूछा जा रहा है best disinfectant for cholera is. तो दोस्तों देखिए कॉलेरा के लिए बेस्ट यहाँ पे डिसइंफेक्टेंट यहाँ पे क्या रहेगा, चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं। और देखिए इसका जो सही आंसर है राइट ऑप्शन है क्रिसॉल यहाँ पे है, और ऑप्शन नंबर बी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। बेस्ट डिसइंफेक्टेंट यहाँ पे रहेगा कॉलेरा के लिए क्रिसॉल। और अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पे देखिए पूछा जा रहा है urban malaria is due to. तो दोस्तों देखिए अर्बन जो मलेरिया रहता है, शहरी जो इलाकों में मलेरिया होता है किसकी वजह से होता है? तो दोस्तों देखिए चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं और जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर रहेगा एनोफिलीज स्टीफेंसी, इसका यहाँ पे देखिए राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते अपने अगले प्रश्न की ओर। पूछा जा रहा है रेबीज फ्री कंट्री इज. तो दोस्तों देखिए आपको कंट्री का नाम बताना है जिसमें देखिए रेबीज यहाँ पे फुली तरीके से फ्री हो चुका है, रेबीज यहाँ पे एक भी यहाँ पे सिम्टम नहीं है और यहाँ पे देखिए कंट्री जो है रेबीज से यहाँ पे फ्री है। और चाइना, ऑस्ट्रेलिया, रशिया और फ्रांस। तो दोस्तों देखिए चार विकल्प आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों देखिए रेबीज फ्री जो यहाँ पे कंट्री है ऑस्ट्रेलिया है। ऑप्शन नंबर बी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए अगला सवाल है, पूछा रहा है bite of which of the following animals does not result in human rabies. तो दोस्तों देखिए कौन से जानवर के यहाँ पे काटने से यहाँ पे देखिए ह्यूमन रेबीज़ यहाँ पे यहाँ पे रिजल्ट यहाँ पे नहीं होगा, ह्यूमन रेबीज़ यहाँ पे नहीं हो सकता है। चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों यहाँ पे देखिए माउस यहाँ पे रहेगा और यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा रहा है which virus is use to produce rabies vaccine. तो दोस्तों देखिए आपको बताना है उस वायरस का नाम और जिसमें देखिए रेबीज़ की वैक्सीन को यहाँ पे प्रोड्यूस यहाँ पे किया जा सकता है। और दोस्तों देखिए चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे रहेगा फिक्स्ड और देखिए ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है प्लेग इज ट्रांसमिटेड बाय. तो दोस्तों देखिए आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, hard tick, soft tick, rat flea और देखिए ब्लाउज। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ रेड फ्ली यहाँ पर आएगा। ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प है। प्लेग जो है यहाँ पर ट्रांसमिट होता है रेड फ्ली से और यहाँ पे इसको आप लोग यहाँ पे याद रखें, इसका जो ट्रांसमिशन है रेड फ्ली यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों देखिए पूछा जा रहा है most effective to prevent H I V vertical transmission. तो देखिए H I V vertical transmission means रोकने के लिए यहाँ पे मोस्ट इफेक्टिव मेथड यहाँ पे क्या रहेगा? तो देखिए H double A R T यहाँ पे देखिए मेथड है, ये थेरेपी जो है यहाँ पे काम आती है। ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है, इसको भी आप लोग यहाँ पे याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है which of the following is use to prevent transmission of H I V from infected pregnant mother to newborn child. तो दोस्तों देखिए पूछा जा रहा है यहाँ पे देखिए H I V infected pregnant women है और देखिए इसके न्यू बॉर्न बेबी मीन्स जो भी यहाँ पे न्यू बॉर्न चाइल्ड यहाँ पे जन्म लेगा, इसमें एच I we के ट्रांसमिशन को यहाँ पे प्रिवेंट करना है, रोकना है। तो दोस्तों देखिए कौन सा यहाँ पे आपको यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपको दिया जाएगा रोकने के लिए। तो देखिए नेवीरेपिन इसको यहाँ पे दिया जाएगा और देखिए ये यहाँ पे वैक्सीन होती है और ऑप्शन नंबर बी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। दोस्तों अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। पूछा जा रहा है average incubation period of H I V to AIDS transformation is. तो एच I we से एड्स ट्रांसफॉर्मेशन का देखिए एवरेज इंक्यूबेशन पीरियड यहाँ पे क्या रहेगा और देखिए चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दी जा रहे हैं। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर रहेगा दस साल, टेन ईयर यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न पूछा जा रहा है in an H I V infected child which vaccine should not be given. तो दोस्तों देखिए तीन वैक्सीन यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे दी गई हैं जो कि यहाँ पे दी जा सकती हैं और एकमात्र यहाँ पे ऐसी वैक्सीन दी गई है जो यहाँ पे H I V infected child को यहाँ पे नहीं दी जा सकती है। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है ओ पी वी यहाँ पे रहेगा और ओरल पोलियो वैक्सीन जो है यहाँ पे नहीं दी जा सकती है। ऑप्शन नंबर बी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों अंतिम प्रश्न यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं जो कि आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है window period for H I V infection. तो बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे विंडो पीरियड आपको यहाँ पे बताना है एच I V infection के लिए। चार विकल्प आपको यहाँ पे दी जा रहे हैं, तीन से बारह हफ्ते, आठ से बीस हफ्ते, छः से चौबीस हफ्ते और देखिए नन ऑफ द अबव. तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है तीन से बारह हफ्ते यहाँ पे रहने वाला है। ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। तो दोस्तों देखिए ये कुछ प्रश्न मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस किए हैं। कम्युनिकेबल डिसीज़ वाला ये पार्ट था और आपके सिलेबस में ये पार्ट यहाँ पे मेंशन किया गया था। MP N H M और UP N H M दोनों की परीक्षा में ये सवाल यहाँ पे पूछे जा सकते हैं, इनको देखिए आप लोग यहाँ पे याद रखें। और ये सेशन आपको कैसा लगा जरूर बताएं, लाइक करें इस वीडियो को, दिल से इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। अगर कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पे वीडियो से मिली है तो लाइक जरूर करना। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। और ये अपडेट आपको यहाँ पे कैसा लगा, ये सेशन आपको यहाँ पे समझ में आया या फिर नहीं आया, और आगे के क्वेश्चंस की सेट्स की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या फिर नहीं चाहते हैं, तो ये जानकारी फीडबैक के तौर पे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और बाकी के क्वेश्चंस की सेट्स की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक कर लें और आगे के क्वेश्चंस की सेट्स की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे पाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.